देश में अराजकता का माहौल बना हुआ है। आए दिन कहीं ना कहीं किसी निर्दोष को कभी गाय के नाम पर तो कभी बच्चा चोरी के नाम पर हत्यारी भीड़ अपना शिकार बना रही है और ऐसी घटनाएं निरंतर हो रही हैं जिस पर मौजूदा सरकार या तो लगाम लगा नहीं पा रही है या लगाना नहीं चाहती है। थोड़े दिन पहले कर्नाटक में गूगल इंजीनियर मोहम्मद आजम की भीड़ ने पीट पीट कर हत्या कर दी, क्यों कि वे बच्चों को चॉकलेट दे रहे थे। अब ताजा मामला राजस्थान के अलवर में आया है, जहां अकबर खान नामक हरियाणा निवासी की सिर्फ इसलिए हत्या कर दी गई क्योंकि वह अपने बच्चों के लिए गाय लेकर जा रहा था। जिस तरह से भीड़ आए दिन हत्याओं को अंजाम दे रही है, इससे साफ पता चलता है कि हत्यारे सरकार द्वारा प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से सरकार द्वारा संरक्षित हैं। इसी मुद्दे पर दलित नेता Jignesh Mewani का ताज़ा बयान आया है, जिसमें उन्होंने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को आड़े हाथों लिया है। Jignesh Mewani ने कहा है कि माननीय प्रधानमंत्री ने आज तक एक शब्द भी भीड़तंत्र, लव जिहाद या घर वापसी के नाम पर दलित और मुसलमानों को मारा जाए, पीटा जाए, घसीटा जाए या बेइज्जत किया जाए, इसमें एक भी मामलों पर मोदी ने एक शब्द नहीं बोला, बल्कि यह तथाकथित गौरक्षकों हाथ में कानून और संविधान लेकर संविधान की धज्जियां उड़ा रहे हैं और बेशर्मी से निर्दोष लोगों की हत्या करते हैं। ऐसे लोगों को प्रधानमंत्री ट्विटर पर फॉलो करते हैं। उन्होंने आगे कहा कि मोदी की तरफ से समाज को मजबूत संदेश जाना चाहिए था कि ऐसी घटनाएं बर्दाश्त नहीं की जाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं, यह तो सुप्रीम कोर्ट ने इनको लताड़ लगाई तब जाकर सरकारों पर दबाव बना है। लेकिन rss और bjp ने लोगों के दिमाग में ये बात बैठा दी है कि गाय के नाम पर हत्या कर सकते हैं, उसको निकालना बंद नहीं किया है। जब यह इसकी निंदा करना शुरू कर देंगे तब ना पहलू खान मरेगा ना Akbar Khan. Bureau report, Pal Pal news.